गुद मॉर्निंग क्लास सेकेंड दिस इस आशिस अन्य सब्जेक्ट मैड एक्सराइज वन हमारी एक्सराइज वन चल रही थी उसके हमने लास्ट फाइफ कुश्चन कम्पेट कर लिये थी जो हमारा लास्ट कुश्चन था कुश्चन नमबर 5 वो था फिलिंग इन दा बॉक् से स्टेटमेंट को देखते हुए मैंने आपको एफ तकल कम्पीट कर वा दिया था एंड जो त्री रिमेनिंग कुश्चन थी वह आपको सेल्फ करने के लिए दिये थी तो आपना अंसर मैच कर लीजिए जी है 41 & 53 53 is greater than 41 एच 99 & 99 बोत आर एक्वल यह दोनों नमबर्स एक्वल हैं दोनों तरफ 99 हैं तो एक्वल का साइन लगा देंगे आई 67 & 71 तो आपको पता है 71 is greater than 67 सेवन सेवन से बड़ा होता है इसलिए सिंबल है उसका फेस ओपन है 71 की तरफ & क्लोज है 67 की तरफ यह आपका कॉश्चन नमबर 5 कंप्लीट हो गया है नेस्ट कॉश्चन है कॉश्चन नमबर 6 कॉश्चन नमबर 6 रीड करते हैं write the following in ascending order write the following in ascending order आपको ascending order का मीन पता होगा कि ascending order क्या होता है ascending order का मीन होता है smaller to bigger यानि कि small से bigger नमबर तक numbers को write करना कि यह आपने पहले भी पढ़ा होगा ascending and descending के बारे में तो से मुसी तरीके से है यह है आपका 59, 38, 48, 39, 30 and 49 जो इसके अंदर से सबसे small number है आपका 30 उसके बाद है 38 नेक्स्ट नमबर है वो है 39 नेक्स्ट नमबर है 48 इससे नेक्स्ट नमबर है 49 and लास्ट नमबर है 59 दीखिए यह ascending order बन गया है स्मॉल इससे बिगर बिगर नमबर इससे लार्जर नमबर लार्जर नमबर एंड हाइस नमबर 59 इहां पर हाइस नमबर है यह और अर्डर बन गया है आपका ascending order बी 62, 74, 76, 86, 84 and 82 अब देखिए इस में से जो सबसे स्मॉल इस नमबर है वो है 62 देन उसके बाद जो नमबर है वो है 74, 76, 82, 84 and last 86 यह आपको ascending order आपका बन गया है 62, 74, 76, 82, 84 and last 86 यह तो आपके two question ascending order की complete करा दिया है जो C वाला है वो आपको self करना होगा with the help of A and B यह और B को देखते हुए आपको C वाला self करना है आपकी book में next आपका जो question है वो question number 6 का opposite है आपने question number 6 में ascending order पढ़े थे question number 7 में descending order पढ़ेंगे ascending and descending यह दोनों ही एक दूसरे के opposite होते है descending का mean होता है bigger to smaller यानि कि bigger से smaller तक number को write करना यह है आपका 50, 78, 65, 37, 87 and 58 तो इन numbers में से जो सबसे larger number है वो है 87 जैन इस से small जो number है वो है 78, 78 से small जो number है वो है 65 and 65 से जो small number है वो है 58, 58 से smaller है 50 and last जो number है सबसे smallest नमबर है वो है 37 तो आपका यह order बन गया in a descending order 87, 78, 65, 58, 58, 50 and last 37 बी 26, 45, 67, 29, 13 and 52 तो देखिए यहाँ पर जो सबसे बड़ा नमबर है सबसे larger number है वो है 67 उसके बाद जो smallest नमबर है वो है 52 उसके बाद जो smallest नमबर है वो है 45 तो देन 29, 26 and last 13 तो देन 29, 26 and last 13 तो 67, 52, 45, 29, 26 and last 13 यह आपका descending order बन गया है इसका C question भी आपको self fill करना है अपनी बुक में विद्दा है help of A and B तो आपको दो question दिये गए है question number 6 का C and question number 7 का C तो यह आप self solve करिए अपनी बुक में थेंक्यू झाल जञा है झाल